स्वागत है सभी साथियों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel exam warriors में, और विशेषकर बालिकाओं को मेरा सादर प्रणाम। आज 11 अक्टूबर 2022 है और 11 अक्टूबर को हम एक विशेष दिवस मनाते हैं बालिकाओं के लिए, अंतर्राष्ट्रीय balika divas. तो बालिकाओं को बहुत ढेर सारा प्यार और बहुत ज़्यादा सम्मान मेरी तरफ से, मैं उनके आगे नतमस्तक हूं और ईश्वर इसी तरह से इस दुनिया में, इस संसार में, इस हमारे भारतवर्ष में हमारे बालिकाओं का, हमारी बहनों का सम्मान हमारे ऊपर बनाए रखे, ताकि हमारी उम्र और लंबी हो और हम अपनी बहनों से और राखियां बंधा सकें। तो चलिएगा, देखिएगा, आज balika divas है और आज के इस पावन दिवस पर अत्यंत हर्ष हो रहा है मुझे, और हर्ष के साथ कुछ दुख भी होता है, जिससे कि जब हमारी बालिकाओं के साथ, बच्चियों के साथ, हमारी बहनों के साथ जब कोई ऐसी ज़्यादती या फिर उन्हें उनके अधिकार नहीं मिलते तो अत्यंत दुखी होता है ये हृदय। एक दिन में हम क्या करते हैं, एक दिन में balika divas मनाकर बस उनको एक दिन थोड़ी देर के लिए एक छोटी सी शायद खुशी मिलती होगी और उसके बाद सब कुछ खत्म हो जाता है। अत्यंत ही सोचने वाली बात होती है और अत्यंत दुख होता है ये जानकर कि हम एक दिन नवरात्रि मनाते हैं, एक दिन अष्टमी मनाते हैं, एक दिन balika divas मनाते हैं और उसके बाद सब बालिकाओं का, सब बहनों का सम्मान उठाकर ताक पर रख देते हैं। उसके बाद ना उनका कोई सम्मान है, ना उनका कोई अधिकार है, ना उनमें कोई शक्ति है। सबसे ज्यादा कमजोर है तो सिर्फ और सिर्फ नारी। ये बात सोची जाती है। वीडियो को प्लीज पूरा देखिएगा और सोचिएगा कि हमने जो शब्द कहे हैं उन शब्दों में कहां तक सच्चाई है। हम उस देश में रहते हैं जिसे हम भारत माता कह के बुलाते हैं और हम कहते हैं हमारा देश बहुत शक्तिशाली है। क्यों क्यों कह रहे हो शक्तिशाली? भाई नारी नारी महिलाओं को तो कमजोर मानते हो तुम। जब महिलाएं कमजोर हैं तो एक देश जो महिला के नाम से है उसको फिर क्यों शक्तिशाली कहते हो? या तो उसका नाम भारत पिता करिए और भारत माता कहते हैं तब तो वो कमजोर है। वास्तविकता यह है कि महिलाओं में शक्ति है, महिलाएं सर्वशक्तिशाली हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन हम पुरुष उनको शक्तिहीन बनाकर रिप्रेजेंट करते हैं, उनको एक सौ पीस बनाकर रिप्रेजेंट करते हैं, मन को बहलाने वाला रिप्रेजेंट करते हैं। क्यों? बुरा लग रहा है, बहुत बुरा लग रहा है।
हर एक महिला को देखने से पहले अपनी बहन को याद करिएगा, अपनी माँ को याद करिएगा, अपने परिवार की किसी सम्मानित महिला को याद करिएगा जिसका आप सम्मान करते हैं। फिर देखिएगा उस महिला की इमेज आपकी नज़रों में कैसी बनती है। दुनिया में हर प्रकृति का इंसान है, अच्छा भी है खराब भी है, चाहे वो पुरुष हो चाहे वो स्त्री हो। और दोनों से रिक्वेस्ट है कि हमेशा और हमेशा किसी को भी देखने से पहले आप अपने आदर्श और सम्मानित व्यक्ति को याद करिएगा जो आपके लिए आदर्श हो, आपकी नज़रों में बहुत सम्मान रखता हो, उसको याद करिएगा, आपका नज़रिया बदल जाएगा। हमारे देश में महिलाओं को सम्मान दिया जाता है, महिलाओं और बच्चियों की पूजा की जाती है। इस बात पर हमें बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा गर्व है। हमारे स्वामी जी विवेकानंद, जिनके बारे में हम पढ़े हैं, पता है जब शिकागो गए थे तो वहां पर एक महिला ने उन्हें प्रपोज किया था, मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। उन्होंने पूछा क्यों, क्यों शादी करना चाहती हैं आप हमसे? तो उसमें पता है क्या जवाब देते हैं? वो महिला कहती है मुझे आपके जैसी संतान चाहिए। तो वो कहते हैं मैं आपकी ही संतान हूं। ये केवल भारत की सोच में हो सकता है, किसी विदेश की सोच में नहीं। वो महिला कहती है कि मुझे नाज है, मुझे गर्व है, मुझे अच्छा लगा ये जानकर कि दुनिया में एक ऐसा भी देश है जहां महिलाओं की पूजा होती है, महिलाओं को इतना अधिक सम्मान दिया जाता है। और आज हमारी सोच देखिए, क्या हम उसी देश में रहते हैं कि वो, वो हमारे पूर्वज थे? हुँ? महिलाओं में बहुत शक्ति है और महिलाओं से कहना चाहता हूं कि जागिए, अपने आप को जगाइए। केवल तुम्हारे इस तरीके से कि हम कमजोर हैं कहने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि तुम कमजोर नहीं हो, ईश्वर जानता है, इसलिए भगवान तुम्हारी शक्ति तुम्हें तुम्हारी हेल्प नहीं करता, क्योंकि तुम्हें इतने इतनी इतनी शक्ति दी है कि तुम कुछ भी कर सकती हो, लेकिन तुम अपनी शक्ति का यूज नहीं करती हो। पता है, स्वयं भगवान शंकर के पीछे जब एक राक्षस पड़ा था तो स्वयं एक महिला ने ही उन्हें बचाया था। स्वयं भगवान विष्णु को मोहिनी रूप रखकर आना पड़ा। क्यों मोहिनी रूप ही क्यों रखा? उनके पास तो बहुत सारे शस्त्र थे, बहुत सारी शक्तियां थीं, क्यों नहीं आए अपने रूप में? आते और लड़ते, उससे जीत जाते। नहीं जीत सकते थे, उन्हें पता था केवल और केवल महिला शक्ति ही जीत सकती है। तो इसीलिए जानिए अपनी शक्ति को। एक और बहुत कहानी प्रचलित है सत्यवान सावित्री की। वो सावित्री अपने पति के लिए स्वयं महाकाल से लड़कर उसके प्राणों को छीन लाई थी। क्या कभी किसी पुरुष ने ऐसा किया है?
किसी ग्रंथ में कोई भी कैसा भी पढ़ा कि किसी पुरुष ने अपनी महिला, अपनी पत्नी के लिए किसी महाकाल से लड़ गया हो? नहीं, क्योंकि पुरुष में इतनी शक्ति ही नहीं है। पुरुष की रगों में अगर कोई जान फूकती है तो वो फूकती है केवल महिला, उसकी मां। और बाद में वही पुरुष उस महिला को कमजोर कहता है। है ना विडंबना की बात? क्योंकि तुम कमजोर बन रही हो इसलिए वो बनाता है, इसलिए शोषण होता है। केवल महिला, पुरुष ही नहीं, महिलाएं भी महिलाओं का शोषण करती हैं। उनसे भी रिक्वेस्ट है, जीने दीजिए उन्हें उनके अधिकार के साथ, उन्हें उनके अधिकार दीजिएगा, संसार को गुलदस्ता बनाइए। और आए दिन इस तरीके की घटनाएं जो समाचार पत्रों में आती हैं ना, कि किसी महिला को या किसी लड़की को दुराचार करके उसको मार दिया गया या उसने खुद आत्महत्या कर ली, तो मरना नहीं मारना सीखिए। शक्ति है तेरे अंदर, हर बार क्यों मरेगी तू? मरना नहीं मारना सीख। जो शक्ति है तेरे अंदर उसे जगाना सीखो, लड़ना सीखो, मारना सीखो। ना गलत करो ना गलत सहो। और अगर सहने की ही तुमने बना रखी है तो सहती रहो। मानते हैं तुम्हारे अंदर सहनशीलता ज्यादा है, इसका मतलब ये नहीं गलत सहते रहोगे। अगर कोई गलत तरीके से तुम्हें एक थप्पड़ मारने की कोशिश करता है तो चार थप्पड़ मारने की ताकत रखिए। और ताकत रखिए नहीं है तुम्हारे अंदर, बस उसको यूज करो, आंखें खोलो, जागो। हजारों ऐसे किस्से हैं कि जहां पर केवल केवल महिला ने इस संसार का उद्धार किया, केवल nari shakti ने इस संसार का उद्धार किया। ये पंक्तियां याद आती हैं कुछ कि कोमल है, कोमल है कमजोर नहीं है, कोमल है कमजोर नहीं तू, शक्ति का नाम ही नारी है, जग को जीवन देने वाली मौत भी तुझसे हारी है। किसी ने ये बहुत ही अच्छी पंक्तियां लिखी हैं। इन पंक्तियों से सीख लेनी चाहिए। और किसी ने लिखी है तो ऐसे ही नहीं लिखी हैं, हमारी संस्कृति को उसने पढ़ा होगा तब उसने ये पंक्तियां निकाली होंगी। पढ़ लिख गए हो लेकिन ना तो तुम्हें अपने शक्ति का, ना तो तुम्हें अपने अधिकारों का, और ना ही तुम्हें अपने खुद के सम्मान का कुछ पता है। पढ़ लेने से, अक्षर ज्ञान होने से कोई पढ़ा लिखा नहीं होता।
उसको अपने अंदर उतारिए भी, उस चीज को सीखिए भी, अपनी अधिकार, अपनी बात को कहने की हिम्मत लाइए, अपनी शक्ति को जगाइए। अभी शक्ति को जगाने का मतलब ये नहीं है कि किसी का गला काट दो। कहने का सेंस ये है कि ना गलत सहिए और ना गलत कहिए। किसी को गलत बोलना भी नहीं है। अगर आपसे कोई गलत बोलता है तो उसका भी जवाब देना है, ठीक है। तो महिलाओं से, बालिकाओं से, अपनी बहनों से बस यही रिक्वेस्ट है कि जागिए और अपने अधिकारों को देखिए, अपनी शक्ति को पहचानिए और फिर आगे बढ़िए। संसार बहुत अच्छा है, अच्छा बनेगा जब आप अपनी शक्ति के साथ जिएंगे। ईश्वर भी उसी की मदद करता है जो खुद अपनी मदद मदद करना जानता है। ठीक।